गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, हमने आपको पिछली वीडियो में Number System की जानकारी दी थी। Number System क्या है। आज हम इस वीडियो में आपको नंबर सिस्टमों को चेंज करना बताते हैं। सबसे पहले हम आज आपको डेसिमल Number System से बाइनरी Number System में बदलना बताएंगे। आपको सामने एक संख्या दी गई है 216, इसका बेस 10, अर्थात वह एक डेसिमल Number System है। उस, उसे बाइनरी Number System में बदलना है, अर्थात जिसका बेस 2 है उस नंबर को हम बाइनरी नंबर कहते हैं और इस संख्या को बाइनरी में चेंज करना है। डेसिमल से बाइनरी या ऑक्टल में बदलने के लिए या हेक्साडेसिमल में बदलने के लिए भाग विधि का प्रयोग किया जाता है। अर्थात इस संख्या में हम उस संख्या के बेस से भाग देते हैं, इसमें संख्या को बदलना होता है। इस एग्जाम्पल में हम डेसिमल Number System को बाइनरी Number System में बदल रहे हैं, इसलिए हम इसमें बाइनरी Number System के बेस अर्थात 2 से भाग करते हैं। सबसे पहले 216 संख्या लिखेंगे और उसमें 2 से भाग करेंगे। 2 से भाग करने पर 108 आता है और रिमाइंडर 0 बचता है। इसमें रिमाइंडर को साइड में लिख लेते हैं। फिर दोबारा से 2 से भाग करेंगे। 2 से भाग करने पर 54 आता है और रिमाइंडर को साइड में लिख देते हैं। फिर 2 से भाग करने पर 54 में 27 आएगा और रिमाइंडर 0 आएगी, उसे 0 को साइड में लिख लेते हैं। अब 27 में 2 से भाग करते हैं और 13 आता है, एक रिमाइंडर बचता है, उसे साइड में 0 के नीचे लिख देते हैं। फिर 13 में 2 से भाग करेंगे, 6 आता है और एक रिमाइंडर बचता है, उसे बराबर में लिख दिया जाता है। फिर 6 में 2 से भाग करेंगे, 3 आएगा और रिमाइंडर साइड में 0 लिख दिया जाएगा। 3 में 2 से भाग करेंगे, 1 आएगा और रिमाइंडर 1 बचेगा, उसे साइड में लिख देते हैं। अब 2 का भाग 1 में करेंगे, 2 का भाग 1 में नहीं जाएगा, ना जाने के 0, रिमाइंडर 1 बचता है, से साइड में लिख देते हैं। इन सभी बचे हुए रिमाइंडरों को नीचे से ऊपर की ओर लिखा जाता है, अर्थात इन्हें उल्टे क्रम में लिखते हैं। सबसे पहले 1 1 0 1 1 0 0 0 लिखते हैं, अर्थात जो रिमाइंडर बचते हैं उन्हें रिवर्स ऑर्डर में लिखा जाता है। 1 1 0 1 1 0 0 0 बेस 2। यह संख्या डेसिमल संख्या का बदला हुआ रूप होती है, अर्थात यह संख्या बाइनरी Number System में बदल जाती है। बाइनरी Number System में हमेशा संख्या 0 और 1 ही दो अंक आते हैं। आपको डेसिमल Number System को ऑक्टल Number System में बदलना बताते हैं। जिस प्रकार से हम डेसिमल से बाइनरी बदला था, ठीक उसी प्रकार से डेसिमल से ऑक्टल में नंबर को बदलते हैं। इसमें बदलने के लिए केवल एक अंतर होता है, इसमें बेस आठ का भाग किया जाता है क्योंकि ऑक्टल का बेस आठ होता है। अठहत्तर बेस टेन इस संख्या को हम ऑक्टल में बदलते हैं। सबसे पहले इस नंबर को नीचे लिखेंगे और इसमें आठ से भाग करेंगे। आठ से भाग करने पर एक सौ बहत्तर आता है और दो रिमाइंडर बचता है, उसे साइड में लिख दिया जाता है। फिर एक सौ बहत्तर में आठ से भाग करेंगे, इक्कीस आता है और चार रिमाइंडर बचता है, उसे साइड में लिख दिया जाता है। फिर इक्कीस में आठ से भाग करेंगे, दो बार जाता है और रिमाइंडर पाँच बचता है। फिर इस दो में आठ से भाग करेंगे, आठ का दो भाग नहीं जाएगा, ना जाने कि जीरो और रिमाइंडर दो आ जाएगा। जो संख्या प्राप्त होती है उसे नीचे से ऊपर की ओर, अर्थात रिमाइंडर को नीचे से ऊपर की ओर लिखा जाता है। टू फाइव फोर टू। इसमें रिमाइंडर को रिवर्स ऑर्डर में लिखते हैं। टू फाइव फोर टू संख्या डेसिमल सिस्टम का ऑक्टल Number System में बदला हुआ रूप होता है।